ये है WD Black SN770 NVMe M.2 SSD। WD के अंदर जितनी भी SSD हैं उनमें से नंबर वन SSD जो है वो है ब्लैक सीरीज, उनमें से एक ये मॉडल है और ये मैंने परचेज की है वन टीबी की। प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस जो है लगभग पैंसठ सौ रुपए के आसपास है। ऑनलाइन भी सेम प्राइस है और ऑफलाइन भी सेम प्राइस मुझे मिल गया। सिक्सटी फाइव हंड्रेड की ये मुझे मिल गई। Gen four by four S S D है, तो यहाँ पर स्पीड आपको एक नंबर की मिलने वाली है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि कैसी की हमारी NVMe SSD है और साथ में ही नजर डालते हैं इसके स्पेक्स के ऊपर। पैकिंग कुछ इस तरीके से आपको मिलने वाली, काफी प्रीमियम फील होती है। ब्लैक सीरीज की है तो यहाँ पर बॉक्स भी प्रॉपर आपको ब्लैक ही मिलने वाला है। ऊपर की साइड में यहाँ पर उसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है W D black S N seven seventy N V M E S S D और बीच में देखेंगे N V M E S S D की पिक लगी हुई है और नीचे यहाँ पर आपको देखने मिल जाएगा one T B gen four. Speed यहाँ पर जो आपको मिलने वाली है वो पाँच हज़ार एक सौ पचास एम बी पी एस की मिलने वाली है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर पैकिंग देखने को आपको मिल जाएगी। पैकिंग काफ़ी अच्छी कर रखी गई है ताकि हमारी N V M S S D जो है वो डैमेज ना हो किसी तरीके से भी। और इसी के साथ में यहाँ पर एक हमें यूज़र मैनुअल देखने मिल जाता है WD black का। चलिए निकालते हैं अपनी N V M E S S D को। वाह, कितनी छोटी सी चीज़ है और कितनी महंगी है भाई। नज़र डालने पे लगता है भैया क्या ही यार, कितना प्राइस होगा। अगर किसी ऐसे बंदे को दिखाओ जिसको पीसी के बारे में नॉलेज वगैरह ना हो, आप जरा कमेंट करके बताना ऐसा बंदा इसका प्राइस कितना बताएगा। यहाँ पर इसकी फ्लैश मेमोरी लगी हुई है नैन, एंड ये है सैंडिस्क का कंट्रोलर। सिंगल चिप इसके अंदर यूज़ की गई है फ्लैश मेमोरी की। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, स्पीड आपको बहुत ही तगड़ी मिलने वाली है। बैक साइड में प्रॉपर प्लेन पीसीबी मिलता है एंड ऊपर की साइड में यहीं पर आपको एक स्टिकर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको इसका मॉडल नंबर, सीरियल वगैरह सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। अब जैसा कि ये N V M E S S D है तो यहाँ पर एम की के साथ में आती है ये। अगर एन वी एम ई नहीं है, ओनली SSD है, तो वहाँ पर आपको दो कटआउट देखने को मिलेंगे आपकी SSD के अंदर। अगर एन वी एम ई है तो सिंगल देखने को मिलेगा, जैसा कि इसमें देख सकते हैं, इसको एम की बोलते हैं। रीड स्पीड इसकी मिलने वाली है पाँच हज़ार एक सौ पचास एम बी पी एस की और इसकी राइट स्पीड है चार हज़ार नौ सौ पचास एम बी पी एस की। तो इस SSD के अंदर आपको ऑलमोस्ट जो है सेम स्पीड मिल जाती है रीड एंड राइट की। फाइव गीगाबाइट पर सेकेंड आपको स्पीड इसके अंदर मिल जाएगी अगर आप इसको यूज करते हैं जेन फोर बाई फोर के ऊपर। और ये SSD बैकवर्ड कंपेटेबल है, यानी कि अगर आप इस SSD को जेन थ्री के ऊपर लगाते हैं तो वहां पर भी ये प्रॉपर वर्क करेगी और जेन थ्री की जितनी मैक्सिमम स्पीड होती है वो निकाल करके देगी तीन गीगाबाइट पर सेकंड जेन थ्री के ऊपर। और मेरे पास भी जेन थ्री का ही पीसी है, उसके ऊपर मैं इसको लगाने वाला हूं और देखने वाले हैं कि रीड एंड राइट स्पीड क्या मिलने वाली है। और इस SSD के अंदर टीबीडब्ल्यू भी काफी अच्छा खासा है, छह सौ का है। जितना एक अच्छी SSD वन टीबी के अंदर होना चाहिए उतना है, छह सौ है। सैमसंग वगैरह की SSD लेते हैं उसके अंदर भी जो है आपको वन टीबी के अंदर छह सौ ही मिलेगा टीबीडब्ल्यू। और इसके अंदर जो नैन यूज की गई है वो है तोशिबा की, जो फ्लैश मेमोरी होती है जिसके अंदर सारा डेटा स्टोर होता है, वो तोशिबा की यूज की गई है इसके अंदर। एंड इसके अंदर जो कंट्रोलर यूज किया गया है वो है सैंडिस्क का। कंट्रोलर भी काफी अच्छी कंपनी का मिलता है एंड नैन भी काफी अच्छी कंपनी की है, इसीलिए जो कॉम्बिनेशन बनता है वो काफी अच्छा बन जाता है एंड काफी अच्छी खासी स्पीड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। अगर आप इसको जेन फोर बाई फोर के ऊपर यूज करते हैं तो भैया बल्ले बल्ले मैक्सिमम स्पीड मिल पाएगी जितनी यहाँ पर लिखी हुई है। अदरवाइज अगर आप जेन थ्री के ऊपर यूज करते हैं तो वहां पर थोड़ा सा कम मिलेगी। और हाँ, एक और चीज मैं आपको बता दूं, जेन थ्री बाई फोर के ऊपर यूज करते हैं तो आपको मैक्सिमम स्पीड मिलेगी जितनी जेन थ्री की होती है, तीन गीगाबाइट पर सेकंड। और अगर आप इस SSD को गलती से भी जेन थ्री बाई टू के ऊपर यूज करते हैं तो आपको हाफ स्पीड मिलने वाली जेन थ्री बाई फोर के मुकाबले। जेन थ्री बाई फोर की जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो तीन गीगाबाइट पर सेकंड होती है और जेन थ्री बाई टू की जो स्पीड होती है मैक्सिमम वो होती है डेढ़ गीगाबाइट पर सेकंड। तो अगर आप गलती से भी जेन थ्री बाई टू के ऊपर यूज करते हैं तो आपको जो स्पीड मिलेगी वो पंद्रह सौ एमबीपीएस के आसपास मिलेगी। अब आप ये कहेंगे कि भैया मैंने SSD तो काफी अच्छी लगा रखी है, पाँच हज़ार एमबीपीएस के आसपास स्पीड इसकी आती है, बट फिर भी नहीं मिल रही है, तो भैया गलती आप ही करेंगे, ठीक है। इन सभी चीज़ों को रिसर्च करके देख करके अच्छे से कि हमारे पीसी के अंदर क्या सपोर्ट है, तब जाकर के आप एक NVMe SSD खरीदना। और ये SSD D RAM less SSD है, इसके अंदर डी RAM नहीं मिलती है, H M B based SSD है ये।
ये हमारा पीसी, इसी के अंदर हमें इस NVMe SSD को लगाना है। चलिए फटाफट लगाते हैं और देखते हैं क्या स्पीड निकल के आ रही है इसकी।
तो फाइनली हमने इस SSD को लगा लिया। यहाँ पर देख सकते हैं ये लगी हुई है Graphic card के जस्ट नीचे यहाँ पर लगी हुई है ये। चलिए अब करते हैं स्पीड टेस्ट।
चलिए करते हैं फाइनल टेस्ट एंड देखते हैं कि क्या रीड एंड राइट स्पीड निकल के आती है। अभी हमने स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर आप देखेंगे आठ सौ इकतीस जी बी दिखा रहा है। तो यहाँ पर मैंने दो पार्टीशन बना रखे हैं अभी, इसलिए यहाँ पर एक कम दिखा रहा है। हंड्रेड जी बी का पार्टीशन मैंने एक अलग कर दिया है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं रीड स्पीड निकल के आ चुकी है सैंतीस सौ अट्ठाईस एम बी पी एस की। पी सी आई जेन थ्री का Motherboard है मेरा, जेन थ्री के ऊपर ये स्पीड निकल के आ रही है, काफ़ी अच्छी खासी स्पीड है भाई। बाकी देखते हैं राइट स्पीड क्या निकल के आती है, थोड़ा सा वेट करते हैं।
फाइनली हमारा बेंचमार्क जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं रीड स्पीड जो आई है वो आई है सैंतीस सौ अट्ठाईस एम बी पी एस की एंड राइट स्पीड जो आई है वो पैंतीस सौ तीन एम बी पी एस की आई है। तो काफ़ी अच्छी स्पीड वैसे निकल के आई जेन थ्री Motherboard के ऊपर। अगर आप इसको जेन फोर के ऊपर लगाते हैं तो वहाँ पर जो इसकी मैक्सिमम स्पीड है पाँच हज़ार एम बी पी एस की, वो आपको देखने को मिलेगी। अगर आप इस SSD को परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करके इसको परचेज कर सकते हैं। बाकी ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ, तो be safe and be healthy.